यहां विशे रखा गया है कि हिंदोस्तान को भारत को G20 ऐसा करके दुनिया के 20 शक्तिशाली देशों का जो मंच है उसका समेलन करने का सोभाग्य या उसको होस्त करने का मोका मिला है कुछ दिन पहले भी आप से प्रेस बारता के मादेम से बाचीत हुई थी और आज और अब ये दिन बिलकुल नजदीक है यनि जो G20 हिमाचल प्रदेश में रतीनी धी हिस्सा लेने वाले हैं वो कल यहां धर्मशाला पहुँचेंगे और 1920 तारीक को यानि 1920 अप्रेल को वो यहां पर डेलिबरेशन यहां पर उनके एक्सपोजर टूर ऐसा करके जो हमारा विदेश मंत्राले है और प्रदेश सरकार और जिला प्रशाशन के माद्यम से यहां पर सारी कारवाई होने वाली है मैं कुछ एक बातों की तरफ जिकर करना चाहता हूं पहले तो मैं यह बताना चाहता हूं कि यह जी ट्वेंटी ऐसा लगभग पूरे देश की पूरे देशों की उत्पाद सकल गरेलू उत्पाद को परखा जाए तो 85 प्रतीशत यह देश उत्पाद करते है और अगर इन देशों के नर्याद की बात की जाए तो यह 75 प्रतीशत कवर करते है और पूरी अगर जमीन का जिकर किया जाए तो पूरी दुनिया का 60 प्रतीशत जो भूखंड है जमीन है उसको रिप्रेजेंट करते है इसलिए भारत सरकार को या भारत को इस कॉनक्लेप करने का स्वभाग्य प्राप्त हुआ है तो मैं तो सबसे पहले धन्यवाद मोदी जी धन्यवाद ये स्वभाग्य और मोका हिंदोस्तान को मिला है एक बात इसमें और जोड़ना चाता हूँ कि ये जो कॉनक्लेप हो रहा है या यहाँ पर जी ट्वंटी ऐसे प्रती निधी आ रहे है ये किसी एक राजिय का नहीं है ये कुछ लोगों का नहीं है ये स्वावी मान पूरे देश में सभी लोगों में जगे कि पूरी दुनिया यहाँ पर प्रती निधीयों के रूप में इकठे आ रही है जैसे धर्मशाला में धर्मशाला में ऐसे प्रती निधीयों का स्वागत होगा अविनंदन होगा यहाँ पर अलगलग स्थानों पर होडिंग्स लगाए गए है यहाँ के बियंजन उनको प्रोसे जाएंगे यहाँ के उस समेलन में जब डेलिगेटी कठे होंगे तो डेलिवरेशन्स होंगी यहाँ पर वो एक्सपोजर टूर होगा यहाँ की चाए है यहाँ का पालंपूर का पालंपूर का चाए बगान है इत्यादी इत्यादी स्थानों पर वो जाएंगे के CSIR है यहनी हिंदोस्तान आज कहां पर खड़ा हुआ है यह प्रत्यक्ष उनको अपनी नजरों से वो देख सके ऐसी डेलिवरेशन साइन्स टेकनोलोजी यहनी विज्ञान और प्रद्योग की ऐसे विशे को लेकर के यहाँ पर डिलिवर की जाएंगी यह मैं बताना चाहत इस नुज इस ब्रॉट टू बाइज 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 नगरोटा बगवा